स्टूडेंट्स, कल हम लोगों ने एक्सरसाइज कर ली थी, आज हम लोग न्यूमेरिकल्स करने वाले हैं। तो स्टार्ट करते हैं अपना फर्स्ट, अपनी फर्स्ट प्रॉब्लम। हमारी फर्स्ट प्रॉब्लम क्या है? सेवन पॉइंट वन है। A wooden block measuring 40 centimeter into 10 centimeter into 5 centimeter has a mass 850 gram. Find the density of wood. यानी हमारे पास एक वुडन ब्लॉक है, ठीक है, उसका वॉल्यूम कितना है? 40 centimetre into 10 centimetre into 5 centimetre, उसका मैस कितना है? 850 ग्राम। फाइंड आउट क्या करना है इसमें हम लोगों ने? डेंसिटी ऑफ वुड। सबसे पहले हम, हमारे पास क्या आता है? डाटा। डाटा क्या है हमारे पास? वॉल्यूम क्या कितना है? 40 centimetre into 10 centimetre into 5 centimetre. इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास क्या आ जाएगा? टू थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। अब हमारे पास देखें फोर्टी सेंटीमीटर है, टेन सेंटीमीटर है, फाइव सेंटीमीटर। जब हमारे पास सेम क्वांटिटी, सेम यूनिट्स जो हैं वो मल्टीप्लाई होंगे तो उनकी पावर जो है वो एडअप हो जाती हैं। अब हमारे पास वॉल्यूम कितना आ गया? टू थाउजेंड सेंटीमीटर क्यूब। हमारे पास वॉल्यूम का यूनिट क्या है? Metre cube. It's mean कि हमें, हम जो वॉल्यूम है सेंटीमीटर क्यूब में, हमें इसको किस में कन्वर्ट करना है? मीटर क्यूब में। अब देखें सेंटीमीटर क्यूब यानी सेंटी भी क्यूब में ही है और मीटर भी क्यूब में। अब हम लोग क्या करेंगे? टू थाउजेंड को डिवाइड करेंगे किससे? कितने हमारे पास सेंटीमीटर क्यूब, सेंटीमीटर तीन सेंटीमीटर है, ठीक है, यानी हम लोगों ने मीटर क्यूब तो रखना है, तो हम लोगों ने इसे किससे डिवाइड करेंगे? Hundred into hundred into hundred, यानी सेंटीमीटर क्यूब है। तो सेंटीमीटर क्यूब मीन हम लोग इसको तीन दफ़ा हंड्रेड से डिवाइड करेंगे। अब hundred into hundred into hundred हो जाएगा, इसको मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है। फिर टू थाउजेंड जो है उस पर इसको डिवाइड करेंगे, हमारे पास आंसर क्या आएगा वॉल्यूम का? Zero point zero zero two metre cube. Next हमारे पास मैस है, मैस क्या आ, क्या है? एट फिफ्टी ग्राम। अब हम आ, जो वॉल्यूम तो होता है हमारे पास उसका यूनिट क्या है? Metre cube. जो हमारे पास मैस है बच्चे, मैस का यूनिट क्या होता है? किलोग्राम। हमारे पास यहाँ मैस किस में हमें दिया गया हुआ है? ग्राम में दिया गया हुआ है, ठीक है। हम लोग इसको किस में कन्वर्ट करने वाले हैं? किलोग्राम में। किलोग्राम में किस कन्वर्ट करने के लिए क्या करते हैं हम लोग? थाउजेंड से डिवाइड करते हैं। एट फिफ्टी को थाउजेंड से डिवाइड किया, हमारे पास क्या आ गया? Zero point eight five kilogram. Find out क्या करना है इसमें से? डेंसिटी फाइंड आउट करेंगे हम लोग, ठीक है। टू फाइंड डेंसिटी सोल्यूशन क्या आया हमारे पास? फार्मूला क्या है इसका? डेंसिटी किसके इक्वल है? मैस बाय वॉल्यूम। मैस भी हमारे पास है और वॉल्यूम भी है। Put values, D is equal to zero point eight five जो हमारे पास मैस है, और जो वॉल्यूम हम लोगों ने क्या निकाला है? Zero point zero zero two. जब हम लोग इनको डिवाइड करेंगे तो हमारे पास डेंसिटी की वैल्यू आ जाएगी। सिंपल सा फार्मूला इसमें डेंसिटी का यूज़ किया है, ठीक है। सिर्फ जो हमारे पास वैल्यूज़ हैं उनको कन्वर्ट किया, एक वॉल्यूम को कन्वर्ट किया और दूसरा मैस को कन्वर्ट किया किलोग्राम में। उसके बाद आके उसके फार्मूले में वैल्यूज़ पुट किया, हमारे पास आंसर आ गया। नेक्स्ट है जी, what would be the volume of ice formed by freezing one litre of water. वो कहते हैं कि एक लीटर वाटर को आप फ्रीज़ करते हो तो हमारे पास जो बर्फ़ है या आइस है उसका कितना वॉल्यूम आ जाएगा? एक लीटर वाटर है उसको फ्रीज आउट करना है आप लोगों ने, तो हमारे पास आइस का वॉल्यूम क्या आ जाएगा। सबसे पहले डाटा देखते हैं। डाटा क्या हमें दिया गया हुआ है, वॉल्यूम ऑफ वाटर यही दिया गया हुआ है ना हमें स्टेटमेंट में क्या डाटा मिल रहा है, वॉल्यूम ऑफ वाटर वो कितना है, वन लीटर। फाइंड आउट इसमें से क्या करना है हम लोगों ने, वॉल्यूम ऑफ आइस, यानी आपको वॉल्यूम किसका दिया गया, वाटर का दिया गया है, आप लोगों ने किसका वॉल्यूम फाइंड करना है, आइस का। हमारे पास फार्मूला क्या है, इसका सोल्यूशन क्या देखते हैं, density is equal to mass by volume, density is equal to mass by volume. आगे एक लाइन है वो देखें क्या लिखा हुआ है मैंने, one litre of water volume has mass of one kilogram, यानी एक लीटर जो वाटर है हमारे पास वो किसके इक्वल होगा, एक किलोग्राम वाटर, उसका मैस क्या होगा, एक किलोग्राम, यानी वन लीटर किसके इक्वल है, वन के जी के इक्वल है। वन लीटर किसके इक्वल है, वन लीटर के। अब जो हमारे पास वाटर उसकी डेंसिटी क्या है, thousand kilogram per metre cube. Water की डेंसिटी कितनी है, thousand per metre cube, thousand kilogram per metre cube. यानी हम लोगों ने ये देख लिया कि हमारे पास क्या दिया गया हुआ है, वॉल्यूम ऑफ वाटर दिया गया हुआ है, वॉल्यूम ऑफ आइस हम लोगों ने फाइंड आउट करना है। फॉर्मूला क्या है हमारे पास, density is equal to mass by volume. अब जो हमारे पास एक लीटर वाटर है, ठीक है, एक लीटर जो वाटर है वो किसके इक्वल है, वन के जी वाटर के, यानी एक लीटर जो वाटर है वॉल्यूम का वो किसके इक्वल है, वन के जी मैस के इक्वल है। और जो हमारे पास वाटर की डेंसिटी है वो क्या है, thousand kilogram per metre cube. So density is equal to mass by volume. Density of ice कितनी है, डेंसिटी ऑफ आइस कितनी है, zero point nine two times of the liquid water, ठीक है। डेंसिटी ऑफ आइस कितनी है, zero point nine two times of the liquid water. So density of ice क्या हो जाएगी हमारे पास आप, यानी हमारे पास जो थाउजेंड किलोग्राम तो उसकी डेंसिटी है। Density of ice is zero point nine two times of the liquid water. जो हमारे पास डेंसिटी आइस की डेंसिटी कितनी है, ज़ीरो पॉइंट नाइन टू, आइस की डेंसिटी कितनी है, ज़ीरो पॉइंट नाइन टू। अब देखें जब एक लिक्विड वाटर है, लिक्विड वाटर है, ठीक है, उसको बा, उसने बाद में क्या है, आइस बन जाना है अब हमारे पास। अब हम लोग क्या करेंगे, डेंसिटी ऑफ आइस किस तरह से निकलेगी, इज इक्वल टू थाउजेंड, यानी जो हमारे पास वाटर की डेंसिटी है और जो हमारे पास आइस की डेंसिटी है, ठीक है, इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास वैल्यू क्या आ जाएगी, nine twenty kilogram per metre cube. अब हमारे पास वाटर का वॉल्यूम कितना है, वी डब्ल्यू क्या है, वॉल्यूम ऑफ वाटर। यहाँ पे जो वी डब्ल्यू लिखा हुआ है ये क्या है, volume of water is equal to one litre. अब हम लोग हमारे पास जो मैस है, आइस का मैस भी तो हम लोग देखेंगे ना, फिर जाके तो हम लोग उसका वॉल्यूम फाइंड आउट कर सकते हैं, ठीक है। तो हमारे पास मैस किस तरह से आएगा, density into volume of water is equal to thousand into one. हमारे पास डेंसिटी कितनी है, थाउजेंड वाटर की, और उसका वॉल्यूम कितना है, वन। तो इस दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे, हमारे पास आंसर क्या आएगा, थाउजेंड किलोग्राम। अब हमारे पास मैस भी आ गया और डेंसिटी भी आ गई है, मैस भी आ गया और डेंसिटी भी आ गई है।
देखें डेंसिटी आइस की कितनी है? 920 के जी पर मीटर क्यूब और हमारे पास मैस कितना आया? थाउजेंड के जी। यानी सबसे पहले हम लोगों ने फाइंड आउट यहाँ पे क्या किया है, आइस की डेंसिटी फाइंड आउट किया और मैस भी फाइंड किया, ठीक है। आइस की डेंसिटी फाइंड किया और आइस की मैस फाइंड आउट किया। अब हमारे पास फार्मूला क्या है, V is equal to M by rho. Mass कितना हमारे पास थाउजेंड और हमारे पास डेंसिटी कितनी है नाइन ट्वेंटी, तो हमारे पास आंसर क्या आ जाएगा one point zero nine litre. यानी हमारे पास जो वॉल्यूम आएगा आइस का वो कितना आएगा one point zero nine litre. Next है हमारे पास seven point three, calculate the volume of the following objects. अब वो आपको डिफरेंट ऑब्जेक्ट्स देगा और उनका आपने क्या फाइंड आउट करना है, वॉल्यूम, ठीक है। यानी आपके पास वॉल्यूम आप लोगों ने फाइंड आउट करना है तो आपके पास कौन सी दो चीज़ें आ जाएंगी, एक मैस आ जाएगा, दूसरी क्या आ जाएगी, डेंसिटी आ जाएगी। उसके बाद आप लोग उनके एक तो सबसे पहले आप लोगों ने यहाँ पे ये देखना है कि उनके यूनिट्स, ठीक है, वैल्यूज़ कुछ अगर चेंज करने वाली हैं तो उनको चेंज करना है, उसके बाद डायरेक्ट फार्मूला में लगाएं और आपके पास आंसर आ जाएगा। सबसे पहला क्या है हमारे पास, an iron sphere of mass five K G and density of iron is eighty two thousand eighty two hundred kilogram per metre cube. यानी आपको मैस दे दिया गया और डेंसिटी दे दी गई है, आपको बोला गया कि आपने क्या फाइंड आउट करना है, वॉल्यूम। डाटा क्या है हमारे पास, mass is equal to five K G, density of iron is equal to eight thousand two hundred kilogram per metre cube. Find out क्या करना है इसमें से, वॉल्यूम। वॉल्यूम का फार्मूला क्या है, mass over density, V is equal to M by rho. Mass कितना हमारे पास फाइव और डेंसिटी कितनी है हमारे पास एट थाउजेंड टू हंड्रेड। अब इन दोनों को जब आप डिवाइड करते हैं तो हमारे पास इसका वॉल्यूम आ जाता है। अब ये जो वैल्यू आई है हमारे पास, ये मतलब कि एक साइंटिफिक नोटेशन में नहीं बताई गई, ठीक है। इसको हम लोग अरेंज करके लिखेंगे किस तरह से। अब we is equal to यहाँ पे देखें कितने ज़ीरो थे, zero point zero zero zero. It's mean कि हम लोग आ, कितने पॉइंट्स पीछे आ रहे हैं, फोर पॉइंट्स पीछे आ रहे हैं। तो हम लोग क्या लिखेंगे, six point zero nine multiply ten to raise minus four. अब यहाँ से जब मैं सिक्स पॉइंट वन कर लेती हूँ, ठीक है, तो हमारे पास क्या आंसर आ जाए, आ जाएगा, वॉल्यूम कितना आ जाएगा, V is equal to six point one multiply ten to raise minus four metre cube. अब इसके जो सेकंड और थर्ड पार्ट है वो आपने इसी तरह से करना है, यानी आपके पास वॉल्यूम, आपको मैस दिया गया है, आपको डेंसिटी दी गई है, तो आपने सिंपल सा उसकी आ, उसका वॉल्यूम फाइंड आउट कर लेना है। बहुत मुश्किल नहीं है, ठीक है, ये आप लोगों ने खुद ही करना है। आपको मैस भी दिया गया है, आपको डेंसिटी भी दी गई है, आप लोगों ने इसका वॉल्यूम फाइंड आउट खुद करना है। नेक्स्ट हमारे पास सेवन पॉइंट फोर है, वो क्या है, the density of air is one point three kilogram per metre cube. Density बता दी गई है आपको, find the mass of air, mass आपने फाइंड आउट करना है in a room measuring eight metre into five metre into four metre. आपको वॉल्यूम भी बता दिया गया। डाटा क्या है हमारे पास, डेंसिटी हमारे पास, वॉल्यूम है, वॉल्यूम में हमारे पास क्या है, eight metre into five metre into four metre. इनको आप मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारे पास क्या आ जाएगा, one sixty metre cube. Find out क्या करना है हम लोगों ने, mass of air find out करना है। मैस का फार्मूला क्या है, mass is equal to density into volume. इन दोनों को मल्टीप्लाई करेंगे तो आपके पास मैस ऑफ एयर आ जाएगा। नेक्स्ट है seven point five, a student presses her palm by her thumb. एक स्टूडेंट है वो अपनी पाम को यानी हाथ की हथेली को अंगूठे के साथ प्रेस कर रहा है with the force of 75 newton. What would be the pressure? जब फोर्स लगती है तो हमारे पास क्या आता है, प्रेशर आता है। तो आप लोगों ने यहाँ पे क्या कैलकुलेट करना है, प्रेशर कैलकुलेट करना है। Under her thumb having contact area is 1.5 centimetre square, यानी जब कहीं किसी भी बॉडी पे फोर्स लगती है इट्स मीन वहाँ पे प्रेशर लगता है। अब जो फोर्स है वो किसी एरिया पे लग रही है, आपको फोर्स बता दिया गया है, आपको एरिया बता दिया गया, आप लोगों ने क्या क्या फाइंड आउट करना है, प्रेशर फाइंड आउट करना है। तो सबसे पहले देखते हैं कि हमारे पास डाटा क्या है, फोर्स क्या है, 75 न्यूटन की है, एरिया हमारे पास क्या है, one metre one point five centimetre square. अब हमारे पास क्या एरिया किस में होता है, मीटर स्क्वायर में होता है। सबसे पहले यहाँ पे क्या है, सेंटी को ख़त्म करेंगे तो क्या आएगा, सेंटीमीटर स्क्वायर। तो इसके it's mean कि यहाँ पे टू दफ़ा टू टाइम्स हंड्रेड से डिवाइड करेंगे, one point five in over hundred into hundred, हमारे पास क्या वैल्यू आ जाएगी, zero point zero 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 one five metre square. Find out क्या करना है हम लोगों ने, प्रेशर फाइंड आउट करना है। प्रेशर का फार्मूला क्या है, फोर्स बाय एरिया। फोर्स कितनी है हमारे पास, सेवेंटी फाइव न्यूटन की, एरिया भी हमारे पास है। उसके बाद जब हम लोगों ने कैलकुलेट किया प्रेशर तो हमारे पास इतनी लंबी सी वैल्यू आ गई, ठीक है। इसको स्मॉल वैल्यू यानी साइंटिफिक नोटेशन में लिखेंगे तो क्या आएगा, फाइव मल्टीप्लाई टू जो हमारे पास बाकी है वो, और नेक्स्ट इसको किस तरह से अरेंज करेंगे, five pressure is equal to five in five into ten की power five newton per metre square. Pressure का यूनिट क्या है, newton per metre square. Next हमारे पास सेवन पॉइंट सिक्स है। स्टेटमेंट क्या है, the head of a pin is the square of side ten millimetre, ten millimetre, find the pressure on it due to a force of twenty newton. यानी हमारे पास एक हेड पिन है, ठीक है, उसका स्क्वायर यानी उसका आ, हमारे पास एरिया बता रहा है, एक लेंथ भी है उसकी, ठीक है, ten metre ten millimetre. Find the pressure, उसकी प्रेशर आप लोगों ने यहाँ पे फाइंड आउट करना है। फोर्स कितनी है, टेन न्यूटन की है, यानी यहाँ पे भी आपने प्रेशर फाइंड फाइंड आउट करना है। आपके पास फोर्स है, आपने एरिया भी यहाँ से खुद ही निकालना है। अब हमारे पास डाटा क्या है, force is equal to twenty newton, length है, length of side of a square ten millimetre, ठीक है। अब टेन मिली, यहाँ पे हमारे पास जो लेंथ होती है वो किस में होती है, मीटर में होती है। लेंथ किस में होती है, मीटर में होती है, मिलीमीटर में नहीं होती है। तो क्या करेंगे, टेन इंटू टेन की power minus three metre. Next है एरिया। एरिया कैसे फाइंड आउट करेंगे, हमारे पास जो लेंथ है इसका स्क्वायर लेंगे, लेंथ जो है इसका स्क्वायर, एरिया क्या होता है हमारे पास, लेंथ इंटू किस तरह से फाइंड आउट करता है, लेंथ इंटू विड्थ। अब जो हमारे पास लेंथ दी गई हुई है, ठीक है, इसका हम लोग two times square two times इसका स्क्वायर लेंगे, क्योंकि उन्हें हमें स्टेटमेंट में क्या बताया, the head of a pin है स्क्वायर ऑफ साइड, यानी उसकी जो साइड है स्क्वायर ऑफ साइड वो कितनी है, टेन मिलीमीटर। अब जब भी हम लोग इसका स्क्वायर लेंगे तो क्या आएगा, टेन इंटू टेन की पावर माइनस थ्री का स्क्वायर। अब टेन का स्क्वायर लेंगे तो हमारे पास हंड्रेड आ जाएगा। जब किसी भी पावर का स्क्वायर ले लिया जाता है तो पावर जो है उसकी आ, उसके साथ मल्टीप्लाई हो जाती है, ठीक है। जो स्क्वायर होगा वो उसकी पावर के साथ मल्टीप्लाई मल्टीप्लाई हो जाएगी, यानी थ्री इंटू सिक्स टू करेंगे तो हमारे पास क्या आएगा, सिक्स। तो हमारे पास एरिया क्या आ जाएगा, हंड्रेड इंटू टेन की power minus six metre square. Find out क्या करना है, प्रेशर फाइंड आउट करना है। आ, हमारे पास सोल्यूशन में फार्मूला क्या है, P is equal to F by A.
अब हमारे पास फोर्स कितनी है? ट्वेंटी और जो हमारे पास एरिया था वो भी हम लोगों ने लगा लिया, ठीक है। अब यहाँ पे आ जाएगा, इसको हम लोगों ने सिंप्लीफाई से सिंप्लीफाई करके सॉल्व आउट करने वाले हैं। अब जो हमारे पास हंड्रेड है।